ओ तेरा साथ है इतना प्यारा, कम लगता है जीवन सारा, तेरे मिलन की लगन में हमें आना पड़ेगा दुनिया में दोबारा, हमें आना पड़ेगा दुनिया में दोबारा। ओ तन मन हमने तुझ पर वारा, प्यास बुझी ना करके नजारा, तेरे मिलन की लगन में हमें आना पड़ेगा दुनिया में दोबारा, हमें आना पड़ेगा दुनिया में दोबारा। ओ तेरा साथ है इतना प्यारा। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आरडी और आप सभी का स्वागत करता हूं मैथ के डेली डोज एक और छोटे से वीडियो में। आप ही में से एक प्यारे से व्यूवर ने मुझे व्हाट्सअप करा था ये क्वेश्चन और ये कहा था कि सर ऐसे क्वेश्चन को कैसे करें। वैसे तो मैंने भाग, भाज्य, भाजक, भागफल, शेषफल वगैरह theorem की सारी कंप्लीट वीडियो मैंने अपलोड कर रखी है। प्लेलिस्ट को विजिट करें, प्लेलिस्ट में जाकर देखें। वीडियो पसंद आए तो उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप वैसे आप कर ही रहे हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब करते ही हैं, बगैर कहे ही कर दिया करो। यदि आपको हमारा काम पसंद आता है उससे हमें एनर्जी मिलती है, मोटिवेशन मिलता है और आपके लिए नए सिरे से और ऊर्जावान होकर नए नए वीडियो बनाने के लिए हम इंस्पायर होते हैं, तो वो काम तो आप करते ही रहें। तो चलिए क्वेश्चन पे डिस्कस कर लेते हैं। छोटा सा वीडियो होने वाला है, लेकिन ये रेलवे एसएससी में काफ़ी बार ऐसा क्वेश्चन आया तो मैंने सोचा कि आप सभी के लिए इसका एक छोटा सा वीडियो बना लिया जाए और बहुत इजीली समझ जाएंगे क्वेश्चन क्या कहना चाहता है। पहले तो उसको समझते हैं हम। प्रश्न आपसे कह रहा है किसी संख्या में लगातार चार, पांच और सात से भाग देना। लगातार भाग देने का मतलब होता है कि आप किसी संख्या, कोई भी संख्या है उसमें पहले आप चार का भाग देंगे, जितना भागफल आएगा, जितनी बार पूरा पूरा जाएगा वो भागफल होगा। उस भागफल में फिर आप पांच का भाग देंगे, फिर जो पूरा पूरा भागफल आएगा उसमें आप सात का भाग देंगे। लगातार भाग देने का मतलब है भाग जाने के बाद जो भागफल बचेगा उसमें अगले वाले भाजकों का आप भाग देते रहेंगे। और इस प्रोसेस में क्रम से उसने बताए हैं कि पहले जब आपने चार का भाग दिया तो दो शेषफल बचा, पांच का भाग दिया तो तीन से शेषफल बचा, सात का भाग देने पर चार शेषफल बचा। तो इसी प्रकार से हम दोबारा से लगातार उसी संख्या में सात का, पांच का और चार का भाग दें, यानी उन भाजकों का क्रम पलट के भाग दें, तो फिर क्या शेषफल बचने वाले हैं। तो जो शेषफल होंगे उन्हें कैसे निकालेंगे, सबसे शॉर्टेस्ट तरीका क्या होगा, तो ध्यान दीजिए। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए कि लगातार भाग देना है तो आपको कुछ इस प्रकार से बना लेना है, ऐसे खाने बना लेने हैं। ये खाने बना लिए, तीन भाजक हैं तो तीन खाने मैंने बना लिए हैं। तो इसमें लिखना कैसे है, देखिए चार का भाग दिया है तो पहले आप चार लिख लें यहाँ पर, फिर पांच लिख लें, सात। यहाँ तो लिखना है जिसका भाग दें उसे, भाजकों को। तो भाजक ये थे तीन भाजक, उसे आप पहले खाने में लिख लें।
इधर वाले पे आप शेषफल लिख लें। शेषफल को लिखेंगे तो क्रम से शेषफल है, शुरुआत में दो था, फिर शेषफल तीन था और यहाँ पर शेषफल चार है। ये शेषफल आपके पास है। ये तो प्रश्न में गिवन है। प्रश्न आपसे चाहता क्या है? प्रश्न आपसे चाहता है कि दोबारा से आप भाग दें, वही वाला प्रोसेस यहाँ दोबारा से आप लिखेंगे वैसे कि वैसे कि दोबारा से आपको भाग क्या देना है। दोबारा से पहले सात का भाग देना है, यहाँ पर आप भाग देने वाला लिखेंगे, यहाँ पर आप शेष लिखेंगे और बीच में जो बनने वाला है उसे संख्याओं को लिखेंगे, वो थोड़ी देर बाद में आपको पता चलने वाली है। तो आप पाँच सात का भाग देंगे, फिर पाँच का भाग देंगे, चार का, तो ये शेषफल क्या बचने वाले हैं, ये आपसे क्वेश्चन कह रहा है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं, ऐसे क्वेश्चन को कैसे सोल्व करेंगे, ये परफॉर्मा समझ गए होंगे, ऐसे आपको बना लेनी है, तो एक ऐसा और एक ऐसे बना लेना है और उस क्रम को लिख लेना है। अब आपको सोल्व कैसे करना है, यहाँ आपको एक मानना है, एक्स भी मान सकते हैं, बाकी आप एक मानिएगा, बस सिंपल सी चीज है। तो आप यहाँ एक मान सकते हैं, जीरो भी मान सकते हैं। चलिए हम जीरो मान लेते हैं, यहाँ जीरो मानेंगे तो आप ये करेंगे कि सात को जीरो से गुणा करें, ध्यान दीजिएगा क्या कर रहा हूं मैं, जीरो को सात से गुणा करें, सात को जीरो से गुणा करने पर जीरो, जैसे मिश्र भिन्न होती है वैसे बनाएं, जीरो को सात से गुणा करके चार जोड़ दें तो जीरो और चार क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। यहां तक हो गया है चार। फिर आप यहां से चार को पांच से गुणा करें, पांच चौक बीस और बीस में तीन जोड़ दें तो आप कहेंगे सर तेईस। फिर आप तेईस को चार से गुणा कर लें तो तेईस चौक बानवे होगा और दो हो जाएगा चौरानवे। समझ गए होंगे कैसे किया मैंने। यहां से इसको गुणा कीजिए और फिर ये जोड़िए उसमें, तो सात को जीरो से यहाँ एक मानिए या जीरो मानिए, एक मानने से यहाँ थोड़ी बड़ी संख्या आएगी, जीरो मान लीजिए आप, ज्यादा आसान रहेगा गणना में। फिर यहाँ जो संख्या बनी है उसको वापस इससे गुणा करें और ये जोड़ें, शेषफल जोड़ें, इसको इससे गुणा करें और शेषफल जोड़ें, बस यही काम आप करते जाएं, वो लगातार भाग का काम हो जाएगा। अब वो संख्या मिल गई, वो संख्या है चौरानवे, तो उस संख्या को यहाँ पुट कर दीजिए। अब इस संख्या को मैं यहाँ पुट कर देता हूं वापस से उस संख्या में, ऐसे आप आइडिया लगाएंगे उस संख्या का, तो वो संख्या चौरानवे है। अब सात का भाग देंगे तो सात एकम सात, नौ में एक बार जाएगा, दो बचेगा, सात तिया इक्कीस, तेरह बार जाएगा तो तेरह सात इक्यानवे, तो आप कहेंगे तीन शेषफल बचेगा। चौरानवे में सात का भाग देंगे, तेरह बार पूरा जाएगा, पूरा जाए उसको बीच में लिख लें और शेषफल को इधर लिख लें। फिर पांच में तेरह में पांच का भाग दें तो आप कहेंगे सर दो बार जाएगा, पांच दुआ दो बार जाएगा और शेषफल कितना बचेगा, तीन बचेगा। फिर चार में दो का भाग देंगे तो जीरो बार जाएगा, चार का पहाड़ा जीरो बार बोलेंगे तो जीरो आ जाएगी और शेषफल दो ही बच जाएगा, ये खुद ही शेषफल हो जाएगा। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होता वो होता तीन, तीन और दो। ये बिल्कुल आसान सी चीज होती और आराम से आप उसे बता सकते थे, कोई समस्या इसमें नहीं थी। कुछ बच्चों को ये लग रहा होगा कि सर यहाँ जीरो कैसे माना, वो आप यहाँ एक भी मान सकते हैं। देखिए जीरो से थोड़ा सा आसान रहा। जैसे मैं यहाँ पर और दूसरी चीज मान के बताता हूं आपको, एक मान के बताता हूं।
कि आप यहाँ पर एक मानते तो भी क्या ऐसा ही मसला रहता क्या, तीन दो तीन तीन दो ही आता क्या? चलिए उसको भी चेक करते हैं। आपको ऐसा लगता है तो आप एक मानिए यहाँ, तो आप कहते हैं सर सात एकम सात, गुणा करने का तरीका देखिए, ऐसे बनाने के बाद यहाँ एक मानेंगे या जीरो मानेंगे। अब गुणा मैं इसे करता तो क्या होता, आप यहाँ से गुणा करेंगे तो ये कहेंगे सर सात एकम सात, इसे इससे गुणा करें और ये जोड़ दें, सात एकम सात और चार क्या हो जाता ग्यारह, फिर ग्यारह को इस पाँच से गुणा करें, ग्यारह पंजे पचपन और तीन जोड़ दें तो आप कहेंगे सर अट्ठावन, फिर अट्ठावन को चार से गुणा कर दें और दो जोड़ दें तो अट्ठावन चौके हो जाएगा पचास चौके तो दो सौ, आठ चौक बत्तीस, दो सौ बत्तीस में आप दो जोड़ेंगे तो यहाँ आएगा दो सौ चौंतीस। तो जो संख्या आपके पास चौरानवे आ रही थी वो संख्या अब दो सौ चौंतीस आ गई, तो वो कोई दिक्कत नहीं है। आप संख्याओं को छोटा रखना चाहते हैं तो यहाँ जीरो मानिए या यहाँ एक से चालू करिए तो यहाँ दो सौ चौंतीस तीन सौ तक ऐसे संख्या पहुंचेगी। चलिए दो सौ चौंतीस को मैं यहाँ पुट करता हूँ और जैसे ही मैं यहाँ पुट करूंगा दो सौ चौंतीस को, उसके बाद सात का भाग लगाऊंगा तो सात तिया इक्कीस, फिर यहाँ से आपके पास दो बचा, सात तिया इक्कीस, चौबीस में से तीन शेषफल बच गया। जितनी बार पूरा भाग जाए उसे यहाँ उतारते जाइए, लगातार भाग लग जाएगा। पाँच का भाग तैतीस में, छः पंजे तीस, छः बार पूरा जाता है, तीन शेषफल। चार का भाग छः में एक बार जाता है, जितनी बार जाए नीचे लिख दें, शेषफल को इधर लिख दें तो दो शेषफल। तो अभी भी आपका उत्तर हो गया तीन, तीन और दो। तो ये आसान है, वीडियो को आप ढंग से देख लें, रिवाइज करके देख लें, आसान क्वेश्चन है और एक आसान सा तरीका मैंने आपको सुझाया है इसमें। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें आपको पसंद आई हैं और आगामी एग्जाम के लिए ये हेल्पफुल होंगी। बाकी प्लेलिस्ट में काफ़ी सारे वीडियो हैं, आप प्लेलिस्ट चेक कीजिए और वहाँ से आप अपने मन माफिक टॉपिक को पढ़िए और आगामी एग्जाम्स की तैयारी को बल दीजिए, जिससे कि आप जल्द से जल्द आपके सरकारी नौकरी लगने का सपना पूरा हो जाए। तो प्लेलिस्ट में जाकर अपने टॉपिक के हिसाब से विजिट करें और देखें और उसका फ़ायदा उठाएं, और हमारा काम पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करके जाएं। और पहले से कर रखा है तो वो तो शुक्रगुजार हूँ ही मैं उनका, तो उनका प्यार तो मेरे साथ यूं ही फ्यूचर में बना ही रहेगा, यही इसी उम्मीद के साथ। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को शेयर कीजिएगा, जो हमारे नीचे प्लेलिस्ट है उनके लिंक को भी, और जुड़े रहिएगा मेरे साथ, क्योंकि जल्द ही और बहुत सारी लंबी वीडियो भी मैं लेके आऊँगा। ये तो डेली डोज के आधार पर छोटी-मोटी चीज़ें हैं जिसमें मैं एक आध क्वेश्चन ही डिस्कस करता हूँ। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुशी के साथ अपनी तैयारी को यूं ही आगे बढ़ाते रहिए। धन्यवाद।